गुद नॉनिंग स्टुडेंट, टेक आउट यूर साइंस बोग, चैप्टर फाइव, ओपेंट, पेस नमबर फिफ्टी टू, यस्टरड़े वी लर्न्ट, एक्सरसाइज और हेल्थी फूद, तोडेज टॉपिक इस पॉश्चर, पॉश्चर में हमें अपने बॉड़ी की किस टाइप से रखनी चाहिए, हमें कैसे खड़ा होना चाहिए, कैसे बैटना चाहिए, और कैसे चलना चाहिए, इस पॉश्चर, हमारी बॉड़ी की जो पॉश्चर होती है, वो कैसी होनी चाहिए, हमारी बॉड़ी की जो पॉश्चर है, किस तरीके से हमें खड़े होना चाहिए, बैठना चाहिए और चलना चाहिए, वो होता है पॉश्चर, We should always keep a straight and upright posture, हमें हमेशा अपने बॉड़ी के पॉश्चर को बिलकुल सीधा रखना चाहिए, हमें सीधा खड़े होना चाहिए, और सीधे ही बैठना चाहिए, देखिए कैसे बैठे हैं, ये right position है, ये wrong position है, हमारे बॉड़ी के पॉश्चर wrong है, ये correct पॉश्चर है, तो हमें सीधे ही बैठना चाहिए, और सीधे ही खड़े होना चाहिए एकदम, a good posture help us stay healthy, अगर हम अच्छे posture अपनी बॉड़ी को सीधे खड़े रहेंगे, सीधे बैठेंगे, तो हमारी बॉड़ी पॉश्चर की वज़े से अच्छी हमारी बॉड़ी health भी रहेगी, it keep our body in proper shape, और इस लिए हमें अपने posture पे बहुत ही ध्यान देना है, हमें कैसे खड़े रहना है, कैसे बैठना है, अगर आप खेयर में बैठेंगे, यह रॉंग पॉश्चर है, यह रॉंग है, इससे हमारी जो बैक बोन है, वो पेन होने लगती है, बहुत सारी problems हो जाती है, और जब खड़े होंगे, तो बिल्कुल हमें सीधे ही खड़े होना है, ना कि बैंड होके खड़े रहें जुखके, गंदे जुखके, बिल्कुल अच्छे, अच्छा, गुड पॉश्चर होना चाहिए, ताकि उससे हमारी बोडी हेल्दी भी रहती है, और प्रॉपर स्चेप में भी रहती है Now, take out your science classwork copy, science classwork copy, keyword करेंगे science copy में, skeleton, joint and posture, date लिखेंगे, classwork लिखेंगे, chapter number 5 लिखेंगे, और chapter name राइट करेंगे, और फिर लिखेंगे keyword, फिर उसके बाद skeleton, skeleton का ये sentence राइट करेंगे, फिर joint, joint के बारे में और फिर posture, ये तीनों classwork copy में करेंगे, ओके, and read chapter 5 whole